दोस्तों, BANKINGCAREER के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम उमेश यादव है। दोस्तों, आज लॉकडाउन फाइव को लेकर के मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर की तरफ से गाइडलाइन आया है। इसमें दोस्तों एग्ज़ाम को लेकर के एक किरण की आशा जगी है। इसमें डिटेल में डिस्कस करेंगे कि लॉकडाउन फाइव में क्या-क्या चीज़ें हो सकती है और एग्ज़ाम आपका जो फ्यूचर में है वो कब से स्टार्ट हो सकता है। यानी लॉकडाउन फाइव को लेकर के जो भी गाइडलाइन आए हैं आपको सब कुछ इसमें डिटेल में आपको द हिंदू का आर्टिकल है उससे लेकर के आपको समझाऊंगा। आपको जो भी इन्फॉर्मेशन है आपको डिटेल में यहाँ पर मिल जाएगा। दोस्तों, आप सभी के लिए जो भी आप बैंकिंग, एसएससी या यूपीएससी या कोई भी गवर्नमेंट का जॉब का प्रिपरेशन करते हैं, आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। दोस्तों, इसमें जो भी इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है अपने लिए उसको हम डिस्कस करते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस चैनल पर नए हैं तो आप ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहां पर आपको मैं राइट टाइम में जो इन्फॉर्मेशन होता है, रियल टाइम का इन्फॉर्मेशन होता है, वो मैं प्रोवाइड करता हूं, आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। दोस्तों, इसमें जो गाइडलाइन आई, आई है उसको हम सबसे पहले देखते हैं। आज जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर की तरफ से जो गाइडलाइन आई है उसमें आपका जो जून वन से स्टार्ट हो रहा है लॉकडाउन फाइव और आपका टिल थर्टी जून तक रहेगा, यानी एक जून से स्टार्ट होगा और तीस जून तक आपका लॉकडाउन फाइव रहेगा। यानी जून में जितने सारे संभावनाएं हो रही थी एग्ज़ाम का वो नहीं होगा। परसों मैंने एक वीडियो भी बनाया था आप सभी के लिए एसबीआई के लिए, और मैंने बताया था कि एसबीआई के एग्ज़ाम जून में नहीं होगा। तो आज जो लॉकडाउन का जो आया है, जो गाइडलाइन आया है, उसमें आपको पता चल गया होगा। दोस्तों, इसमें एक चीज़ और है, आपको इंटर स्टेट जो परमिशन लेना पड़ता था आपको कहीं आने जाने के लिए, इंट्रा स्टेट जो मूवमेंट है पर्सन का, वो आपको परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप कहीं भी आ जा सकते हैं, तो ये आपके लिए अच्छा है। अब सबसे इम्पोर्टेंट है कि इसमें आपको क्या-क्या फेज मैनर में ओपन होने वाला है उसको हम देखते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने जो गाइडलाइन किया जारी किया है उसमें कंटेनमेंट जोन का जो था, कंटेनमेंट जोन में को फेज मैनर में ओपन किया जाएगा, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर के थ्रू, एसओपी के थ्रू ओपन किया जाएगा। फेज वन में क्या-क्या ओपन होगा उसको देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखिए, इस आर्टिकल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ, आप जाकर के वहाँ से पढ़ सकते हो। इस वीडियो को ठीक से सुनो, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। दोस्तों, religious place and places of worship for public, hotel, restaurant and other hospitality service and shopping mall will be permitted to opening from June one, June eight two thousand twenty. यानी दोस्तों, फेज वन में आपका जो रिलीजियस प्लेसेस है, वर्कशॉप है, वर्कशिप है, उसके बाद hotel, restaurant and hospitality service है, शॉपिंग मॉल है, आठ जून के बाद आपका ये सब चीज़ें ओपन हो सकता है ministry of home affair department से कंसल्ट करके और इसको सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म को मेंटेन करते हुए, जिससे कोविड नाइन्टीन है स्प्रेड न हो, उस, उस गाइडलाइन को फॉलो करते हुए आठ जून के बाद से ये सारे एक्टिविटी स्टार्ट हो सकती है। यानी होटल, रेस्टोरेंट, शॉपिंग मॉल आपका जो है ये सब चीज़ें आठ जून से स्टार्ट हो सकती है। फेज वन में आपका आठ जून से ये चीज़ें स्टार्ट होगी। दूसरी बात है दोस्तों, फेज टू में सरकार जो है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर जो स्टेट है और यूनियन टेरिटरी है उनसे एडवाइस लेकर के जैसे स्कूल कॉलेजेज खोलना है, educational training institution, coaching institution, ये जितने सारे इंस्टीट्यूशन हैं उसको खोलने के लिए, रीओपनिंग के लिए जो स्टेट है और यूनियन टेरिटरी है उनसे एडवाइस लेकर के और इसको जुलाई में ओपन करेगी। यानी दोस्तों अगर वहाँ से अच्छा से उनका गाइडलाइन आया तो आपका जुलाई में इस ओपन होगा, यानी जून के लास्ट लास्ट तक सब कुछ ओके हो जाएगा और जुलाई से आपका जितना सारा इंस्टीट्यूशन है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन और कॉलेजेज है, ये सब चीज़ें ओपन होने लगी, यानी जुलाई से आपका एग्ज़ाम भी स्टार्ट होने लगेगा। ये चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो ये इम्पॉर्टेंट है हम सभी के लिए कि जून में तो एग्ज़ाम कोई भी नहीं होगा, जुलाई में एग्ज़ाम होगा। इन दिनों में क्या क्या चीज़ों जो है आपका जो ये रहेगा प्रोहिबिटेड रहेगा थ्रू आउट कंट्री, पूरे कंट्री में जो जो मनाही रहेगा, यानी उसको उस एक्टिविटी को चालू नहीं किया जाएगा। इंटरनेशनल एयर ट्रेवल पैसेंजर यानी एयरपोर्ट जो है वो नहीं ओपन रहेगा, यानी इंटरनेशनल पैसेंजर के लिए अलाउड नहीं रहेगा। मेट्रो जो है वो भी बंद रहेगा। सिनेमा हॉल यहाँ पर देख सकते हैं, स्विमिंग पूल वगैरह, इंटरटेनमेंट वगैरह, जितने सारे चीज़ें हैं यहाँ पर एक बार पढ़ लीजिए, आपको ये सब चीज़ें जो है वो ओपन नहीं होगा, ये सब चीज़ें बंद रहेगा। यानी फेज वन में आपका जो चीज़ें है ये सब चीज़ें जो मैंने आपको बताया यहाँ पर फेज वन में आठ जून से स्टार्ट होगा। और फेज टू में गवर्नमेंट क्या करेगी, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर जो स्टेट और यूनियन टेरिटरी है उनसे एडवाइस लेकर के और जुलाई में जितने सारे शॉपिंग मॉल सॉरी कॉलेजेज है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन ट्रेनिंग है, ये सबको चालू करेगी। तो ये दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। आप जो भी आप में से बैंकिंग का प्रिपरेशन कर रहे हैं, इंश्योरेंस का या कोई भी गवर्नमेंट जॉब का प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आप सबके लिए काफ़ी अच्छा न्यूज़ है दोस्तों। दोस्तों इसमें एक और चीज़ है, जो कर्फ्यू है नाइन पी एम से लेकर के फाइव ए एम तक लागू रहेगा, यानी रात के नौ बजे से लेकर के पाँच बजे तक थ्रू आउट कंट्री पूरा लागू रहेगा। सिर्फ जो इमरजेंसी केसेस के लिए कुछ इमरजेंसी है उसको छूट दिया जाएगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट है इंटर स्टेट जो इंट्रा स्टेट जो ये है ट्रैवल परमिशन जो पहले लेना पड़ता था वो आपको लेना नहीं पड़ेगा। दोस्तों I hope आपको ये सब चीज़ें जो भी मैंने बताया आपको क्लियर हो गया होगा। आप बैंकिंग का, एसबीआई का एग्जाम को लेकर के, आरबीआई एग्जाम को लेकर के आप जो भी आप एक्सपेक्टेशन हो रहा था कि अब होगा अब होगा, एक चीज़ें क्लियर हो गई कि जून में नहीं होगा, जुलाई के फर्स्ट वीक में हो सकता है, मैंने पहले भी बताया था। तो आप अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए, अच्छा से मन लगा करके, एक महीना आपके पास टाइम है, आप जितना मेहनत कर सकते हैं उतना आपको अच्छा और आसान हो जाएगा आपके सिलेक्शन लेने में, आपको यानी सक्सेस पाने में आपको आसानी हो जाएगी। ओके दोस्तों, I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you so much, God bless.